देख लेते हैं। प्रिंटिंग मेरे ख्याल से परफेक्ट हुआ है, मेरे को प्रिंटिंग परफेक्ट लग रहा है। इसको hello viewers, welcome back to my YouTube channel XPRESS PRINTING के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में जो हम कवर करने वाले हैं वो करने वाले हैं varieties of sublimation glass frame की प्रिंटिंग किस तरीके से आपको करनी है। दो मशीन से मैं बेसिकली प्रिंटिंग करके दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में, जिसमें आपकी एक नॉर्मल 5 in 1 machine है, ठीक है, और एक अपनी ये Heavy ड्यूटी की जो मशीन है जो काफ़ी लोग लेते हैं। तो दोनों मशीन से ग्लास फ्रेम किस तरीके से प्रिंट करने होते हैं वो मैं प्रिंट करके आपको इसमें दिखाने वाला हूँ। क्या टेम्परेचर रखना है, क्या टाइमिंग रखना है, वो इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं, आप जितना भी हमें कांटेक्ट करते हैं, काफ़ी लोग कांटेक्ट करते हैं, तो ट्राई किया कीजिए कि आप हमें व्हाट्सएप करें। आप कॉल पे थोड़ा कम ध्यान देके हमें व्हाट्सएप करें, क्योंकि हम काफ़ी दूसरे कामों में भी व्यस्त हो सकते हैं। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जितनी भी आपकी इंक्वायरीज हों, जितने भी आपके डाउट्स हों, आप व्हाट्सएप करें। अगर आपके व्हाट्सएप पे ज़्यादा टाइम तक रिप्लाई नहीं आ रहा तब आप हमें कॉल कर सकते हैं, वरना ट्राई किया कीजिए कि 90% आप हमें व्हाट्सएप करें कॉल की जगह, ठीक है। इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं ग्लास फ्रेम की रेंज। मैंने आपको बताया ग्लास कवर की रेंज भी काफ़ी अवेलेबल है, 6 से 7 पी तरीके के डिजाइन अपने पास अवेलेबल है, वो भी मैं आपको बताऊंगा डिटेल में कौन-कौन से अपने पास अवेलेबल है। बात करें तो प्रिंटिंग की, तो इन दो मशीनों के साथ हम प्रिंटिंग करने वाले हैं। वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे, ठीक है, छोटा वीडियो रखेंगे, ट्राई करेंगे। दो मशीनें हैं, किस तरीके से ऑन करनी है, वायर वगैरह मैंने लगाई हुई है नॉर्मल स्विच में 220 वोल्ट की दोनों की दोनों मशीनें, आपको जैसा पता ही है। सबसे पहले आपको मशीन ऑन करना है। इस मशीन के टाइम टेम्परेचर की बात करूं तो इसमें ग्लास फ्रेम में जो टेम्परेचर चार्ट अगर आपको नहीं मिला तो टेम्परेचर चार्ट आप ले सकते हो, जो नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। हमारे ट्रेनिंग नंबर 7042692172 पे हमारा ये टेम्परेचर चार्ट आप ले सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है, ठीक है। इस मशीन की बात करूं तो इसमें हम ग्लास फ्रेम को प्रिंट करने के लिए जो हमें टेम्परेचर वगैरह रखना है वो बता देता हूँ किस तरीके से रखना है। यहाँ पे आइए, इसमें आपको मिनिमम टेम्परेचर रखना है। सबसे पहले मशीन बंद करता हूँ, टेम्परेचर बताता हूँ आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको जो टेम्परेचर रखना है मिनिमम रखना है 290, 290 टेम्परेचर फ़ारेनहाइट में बात कर रहा हूँ, और मैक्सिमम रखना है 330 फ़ारेनहाइट में, और टाइमिंग आपको रखनी है 100 सेकंड, और प्रिंट निकालना है पोजीशन पे। देखिए हमारी जब आप, अ, टेम्परेचर शीट लेते तो उसमें दो चीजें भी, एक चीजें अलग से मेंशन होती है, एक पोजीशन लिखा होता है और एक मिरर लिखा होता है। बताता हूं उनका डिफरेंस क्या होता है। देखिए आप देखिए ये दो तरीके के ग्ला, एक ग्लास फ्रेम ये है हमारा, जिसमें आपको क्या है, इसमें पॉजिटिव इमेज निकालनी पड़ती है। मर-, मतलब आपको जो फोटो जो भी आप निकाल रहे हो, लोगो निकाल रहे हो, वो उल्टा करने की जरूरत नहीं है, मिरर करने की जरूरत नहीं है, आप उसको सीधा निकालना है, उसका मतलब होता है पोजीशन। और अगर आप कर रहे हैं इस तरीके से फ्रेम प्रिंट, एमडीएफ के फ्रेम, जब आप पीछे से प्रिंटिंग करते हैं और आगे प्रिंटिंग शो होती है तब तो आपको पोजीशन में निकालना पड़ता है प्रिंट आउट, मतलब, अ, मिरर में निकालने की जरूरत नहीं पड़ती। और जब आप प्रिंट करते हैं, आगे पेपर लगाते हैं प्रोडक्ट के और वो सीधा दिखता है, तब आपको मिरर प्रिंटिंग करनी होती है। समझे आप, उल्टी तब प्रिंटिंग निकालनी है जब आप सामने से प्रोडक्ट के ऊपर रखोगे पेपर, और अगर आप पीछे से पेपर लगा रहे हो और आगे वो प्रिंटिंग दिखती है तब आपको पोजीशन में, मतलब मिरर करने की जरूरत नहीं है, सीधा का सीधा जैसे आप नॉर्मल बिल वगैरह निकालते हैं उस तरीके से आपको प्रिंट निकालना है।
प्रिंट की बात करूँ, दो प्रिंट मैंने ये निकाले हुए हैं। सेटिंग उससे पहले चलो मैं आपको टेम्परेचर सेट करना बता देता हूँ। मशीन को सबसे पहले ऑन करना है। जब सबसे पहले आप मशीन को ऑन करते हो तो ये प्रेजेंट टेम्परेचर आता है, मतलब जो इसमें ऑलरेडी मशीन में सेट कर रखा है टेम्परेचर वो आपका शो करता है, उसकी तरफ को ये इंक्रीज होता है। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको करना है मोड का बटन क्लिक। ये आ गया आपका मिनिमम टेम्परेचर। तो मिनिमम टेम्परेचर मैंने आपको बताया 290 करना है इसका, 350 इसमें ऑलरेडी सेट हो रखा है टी शर्ट का, तो आपको इस वाले बटन से इसको डिक्रीज करना है। तो इसको मैं दबा के रखूंगा, इस तरीके से आपको दबा के रखना है और ये 290 पे आके छोड़ दिया। ये हो गया आपका मिनिमम टेम्परेचर। मोड के बटन को एक बार और क्लिक करो तो टेम्परेचर की ये वाली लाइट जल जाती है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो आपको ये आता है आपका मैक्सिमम टेम्परेचर, तो ये आपको करना है 330। इसको मैं दबा के रखूंगा और 330 मैंने सेट कर दिया है। फिर आपको मोड का बटन एक बार और क्लिक करना है तो टाइमिंग की लाइट अपनी जल जाती है। तो इसमें आपको टाइमिंग कितना करना है, 100 सेकेंड। 100 सेकेंड हमारा ये टाइमिंग हो गया। अब यहीं पे नहीं छोड़ना आपको, आपको मोड का बटन एक बार और क्लिक करना पड़ेगा सारी चीजों को सेव करने के लिए। ये आपका टेम्परेचर इंक्रीज होता है, जब तक ये इंक्रीज होता है तब तक मैं आपको इसका दिखाता हूं। अगर ये वाली मशीन से आप प्रिंट करना चाहते हो तो इस मशीन को इस तरीके से आपको ऑन करना है। यहाँ पे आपकी मशीन चल रही है सेल्सियस में, आपको सबसे पहले इसको फ़ारेनहाइट में करना है कन्वर्ट। देखिए फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करने का रीजन ये है क्योंकि ये मशीन भी फ़ारेनहाइट में आते हैं, 5 in 1 लोग बहुत ज़्यादा लोग इसी के साथ फेमिलियर रहते हैं, इसी वजह से मैं फ़ारेनहाइट में इसकी सारी प्रिंटिंग करके आपको दिखाता हूँ ताकि आपको बेटर समझ में आए। ठीक है, सेल्सियस में मशीन अगर आपकी है तो आपको इसको फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट कैसे करना है, प्लस माइनस के बटन को एक साथ क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे डिग्री सेल्सियस लिखा हुआ है, प्लस माइनस के बटन को एक साथ क्लिक करो, फ़ारेनहाइट के अंदर मशीन आ गई है। इसका टेम्परेचर सेट करने के लिए आपको क्या करना है, टेम्परेचर सेट इसका जो करना है वो करना है तकरीबन आपको 370, 360 टू 370। मैं इसका कर देता हूँ 365। ठीक है, ये टेम्परेचर सेट हो गया। और टाइमिंग की बात करूँ तो टाइमिंग इसमें कर देते हैं अपन तकरीबन आपको दो मिनट नौ दूनी अस्सी, एक सौ अस्सी, इसके 180 से 200 के बीच में अपन इसकी टाइमिंग कर देते हैं। टाइमिंग मैं इसकी चलो कर देता हूँ 200 ही कर देता हूँ। ये लीजिए, इसकी टाइमिंग सेट हो गई 200। टेम्परेचर मैंने इसमें फ़ारेनहाइट में सेट कर दिया है और टाइमिंग इसमें सेकंड में मैंने 200 सेकंड इसमें सेट कर दिया है। ठीक है, ये भी मशीन गर्म होने लगी है और ये वाली मशीन भी हमारी गर्म होने लगी है, मैं फील कर रहा हूँ। ठीक है, आपको सबसे पहली चीज़ देखिए फ्रेम की मैं पैकिंग आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके की आती है। इस तरीके से आपको बॉक्स मिल जाता है जो आपको बबल रैप के साथ मिलता है। ठीक है, इसको मैं रखता हूँ इधर और इसके साथ आपको मिल जाता है, ये मैंने निकाला हुआ है, ये आपको मिल जाता है इसका पूरा का पूरा स्टैंड। दूसरा इसके साथ आ जाती है अपनी, दूसरा फ्रेम भी निकाल देता हूँ, ये लीजिए, और इसके साथ भी आ जाता है अपना एक ये स्टैंड। ठीक है, इस तरीके से आपकी अच्छे तरीके से पैकिंग आती है, बबल रैप के साथ आती है, कोई इस तरीके की रैपिंग के साथ आती है कोई, ताकि ये फैमिलियर रहे आपका ट्रांसपोर्टेशन में, टूटने में प्रॉब्लम ना हो। टूट ट्रांसपोर्ट में ट्रांसपोर्टेशन में क्या होता है, टूट जाती हैं ग्लास फ्रेम, तो उस तरीके उस तरीके से पैकिंग हमारी चाइना से होकर के आती है ऑलरेडी। ठीक है, इसके बॉक्स में रख देता हूँ एक बार साइड में, क्योंकि टेबल छोटा है, टेबल हमने 5 in 1 मशीन के हिसाब से ही बनाया हुआ है।
ये रख दिया मैंने इधर। प्रिंट मैंने निकाले हुए हैं दो, ठीक है। और ये इस तरीके से आपके स्टैंड्स वगैरह आते हैं, ये लीजिए, इस तरीके के स्टैंड्स वगैरह ये आपको मिल जाएंगे। आपको देखिए इस तरीके से आपको ये खोलना है, इस तरीके से आपका ये खुल जाता है स्टैंड। ये लगाना किस तरीके से है वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको प्रिंट जो निकाला हुआ है वो आपको लगाना है। बबल रैप आपको निकाली, देखिए दो तरफा होती है, एक तरफा ये प्लेन होती है और एक तरफा ये मैट फिनिश होता है, व्हाइट वाला पोर्शन, ठीक है। आप आइए जूम करके देखिए, यहाँ पे आपको देखिए, यहाँ पे मैट फिनिश है आपका और यहाँ पे आपका ग्लोसी है, यहाँ पे आपका ग्लास है और यहाँ पे आपकी कोटिंग हो रखी है। तो आपको जो पेपर लगाना है वो पीछे की तरफ आपको लगाना है, ठीक है। ये वाला प्रिंट मैंने इसका निकाला हुआ है, ठीक है, इस तरीके से आपको लेना है। ये वाला प्रिंट मैंने इसका निकाला हुआ है और बात करूँ तो इस तरीके से फ्रेम आपका रहने वाला है। फ्रेम की बात करूँ तो आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हो फ्रेम को। इस तरीके से आपने निकाला और इसके अंदर आपको ये डालना है, यहाँ पे आपको इस तरीके से लगाना है और आपका यहाँ पे इस तरीके से आपको इसको बंद कर देना है। दो तरीके से इस फ्रेम को आप यूज़ कर सकते हैं, दोनों तरीके बताता हूँ आपको किस तरीके से होंगे। मशीन को थोड़ा पीछे कर देता हूँ, ठीक है। एक तो इस तरीके से आप रख सकते हो तो फोटो आपको पोर्ट्रेट में लगाना पड़ेगा, और अगर आपको इस तरीके से रखना है तो आपको लैंडस्केप फॉर्मेट में आपको फोटो निकालनी पड़ेगी। मैंने जो इसमें निकाली हुई है पोर्ट्रेट में निकाली हुई है, ठीक है। तो मैं पोर्ट्रेट में आपको इसको प्रिंट करके दिखाऊंगा। वैसे पोर्ट्रेट में ज़्यादा बेटर लगेगी ये, ठीक है। इस तरीके से आपको ये यहाँ से इसको बंद कर देता हूँ और ये वाला जो प्रिंट मैंने निकाला हुआ है ये निकाला हुआ है। प्रिंटिंग की सेटिंग बता देता हूँ। अगर आपने लेट ड्राई या एसरेस का कोई पेपर इस्तेमाल करा है तो आपको एप्सन मैट रखना है पेपर टाइप और आपको क्वालिटी रखनी है स्टैंडर्ड। अगर आपने एसरेस का पेपर इस्तेमाल किया है या लेट ड्राई पेपर इस्तेमाल किया है तो आपको एप्सन मैट पेपर टाइप रखना है और क्वालिटी रखनी है स्टैंडर्ड। और अगर आपने नॉर्मल हमारे वाला डबल साइड वाला पेपर यूज किया है तो आप उसमें एप्सन प्रीमियम ग्लोसी आपको रखना है पेपर टाइप और हाई रखनी है आपको क्वालिटी, ठीक है। सबसे पहले इस तरीके से आपको रखना है, ये यहाँ पे आपको देख लेना है कि प्रिंटिंग आपको कहाँ पे करनी है और किस तरीके से आपको करनी है। और इस तरीके से आपको ये यहाँ पे आपका चेहरा दिख जाता है इसमें कि प्रिंटिंग कहाँ पे होगी और कैसे होगी। इस तरीके से आपको यहाँ पे रखो, ये लीजिए, ये मैंने इसके ऊपर रख दिया है। और आपको अब क्या करना है, ये मोड़ना है चारों तरफ से इस तरीके से। इस मोड़ने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले ये आपको SUBLIMATION टेप का इस्तेमाल करना है जो आपको मिली होगी हमारे से, ठीक है। ये SUBLIMATION टेप ली मैंने और ये लगा दी इधर। फिर एक इधर से SUBLIMATION टेप ली, फिर लगा दी इधर। SUBLIMATION टेप का बहुत तरीके से आपको इस्तेमाल करना है, इस तरीके से आपको ये करनी है। यहाँ पे आप देखिए टेम्परेचर की बात करूँ तो 282 के करीब हमारा टेम्परेचर हो गया है। अभी काफ़ी लोग क्या करते हैं, इसका टाइमर स्टार्ट होते ही तुरंत के तुरंत इसको निकाल लेते हैं फ्रेम को, तो उस तरीके से आपको काम नहीं करना है। आपको दूसरी चीज़ जो ज़रूरत पड़ेगी इसमें ग्लव्स की भी पड़ने वाली है, गर्म क्योंकि ग्लास का आइटम है, बहुत गर्म हो जाएगा, तो आपको ग्लव्स की भी इस्तेमाल करना है, तो ग्लव्स भी आप लेकर के चलिए, ठीक है।
यहाँ पे हमारा टेम्परेचर नियरली कंप्लीट है, 290 के करीब हमारा पहुंच गया है। और अभी ये देखिए 290 पहुंच गया है। 290 मैंने इसमें सेट किया था, मशीन बीप कर रही है, मिनिमम 290 करा था, मैक्सिमम 330 करा था, और इसमें जो टाइमिंग करी है मैंने वो 100 सेकंड के करीब करी है। इस तरीके से आपको रखना है और यहाँ पे इस तरीके से रखना है आपको, रख दिया। और आपको अब क्या करना है, इस तरीके से मशीन को पोजीशन पे लेकर के आना। प्रेशर इसमें मॉडरेट रखना है, नॉर्मल प्रेशर रखना है। ज़्यादा रखोगे फ्रेम टूट जाएगा, हल्का रखोगे प्रिंटिंग फेड हो जाएगी। तो आपको प्रेशर जो रखना है वो मॉडरेट रखना है। काफ़ी लोग क्या करते हैं कि फ्रेम को ही तोड़ देते हैं, तो उसमें क्या होता है, जब आप प्रेशर ज़्यादा रखते हो या टाइमिंग ज़्यादा रखते हो तो उसमें कांच आपका ब्रेक हो जाता है, टूट जाता है। ठीक है, इसमें टाइम टेम्परेचर हमारा परफेक्ट है बिल्कुल, और यहाँ से बिल्कुल टाइट है, तो इसको आपको बहुत ढीला करना है यहाँ से, और आपको बहुत मॉडरेट इसमें प्रेशर रखना है। जितना दो उंगली से, दो फिंगर से आपके इस थंब से और इस वाले फिंगर से आप इसको घुमा सको उतना करना है, वरना नहीं करना। लास्ट वाला बटन आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आपका क्या होगा, टेम्परेचर थोड़ा डिक्रीज होगा, फिर इंक्रीज होगा, तब इसका काउंटडाउन आपका शुरू होगा। टाइमिंग लेगा बहुत ज़्यादा ही, ठीक है। आप लगा के चलो छः बज के चार मिनट हो रहा है अभी, अभी देखते हैं टाइमिंग कितनी लेगा। टाइमिंग इसमें ज़्यादा लगती है। सौ मैंने सेट करा है, अभी टेम्परेचर डिक्रीज होगा, फिर इंक्रीज होगा, फिर काउंटडाउन शुरू होगा, तो उसमें टाइम आपका बहुत ज़्यादा चला जाएगा, ठीक है। अगला आइटम यही ग्लास फ्रेम दूसरा वैरायटी का, ठीक है। ये वाला मैं आपका ये इस पे प्रिंट करके दिखाने वाला हूँ। सेम तरीका है आपका, इस तरीके से आपको ये लेना है। ये मैं इधर रख देता हूँ और यहाँ पे आप देखिए इस तरीके से ले लिया ये, ठीक है। ये लीजिए, ये मैंने ले लिया। और आपको क्या करना है, यहाँ से सेम तरीके से जैसे मैंने उस वाले फ्रेम पे करा था, सेम तरीके से आपको यहाँ से भी बंद करना है। ये लीजिए, और सेम तरीके से आपको यहाँ से भी करना है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। आपको दो दो टेप लगा दीजिए ताकि आपका प्रिंट छूटे भी ना, जो पेपर इसके ऊपर आपने लगाया हुआ है। ये वाला मशीन भी हमारा रेडी हो गया है। इस पर मैंने टेफ्लॉन शीट लगाया हुआ है, ठीक है, उस पर नहीं लगाया हुआ। टेफ्लॉन शीट का यूज़ करना चाहिए वैसे। मशीन को साइड में करना है और यहाँ पे इस तरीके से फ्रेम को रख देना है। फ्रेम मैंने रख दिया इसके ऊपर, ठीक है। पेपर की साइड हमेशा ऊपर रहनी चाहिए, इसमें भी मैंने आपको नहीं बताया, उसके लिए सॉरी, इसमें बता रहा हूँ आपको हमेशा पेपर ऊपर रखना चाहिए। कोई भी प्रोडक्ट आप प्रिंट कर रहे हो, पेपर आपका हमेशा ऊपर की तरफ रहना चाहिए, नीचे की तरफ नहीं रहना चाहिए। यहाँ पे आप देखिए कितना टाइम हो गया है, एक मिनट इसमें ऑलरेडी हो गया, अभी काउंटडाउन भी शुरू नहीं हुआ है और एक डेढ़ मिनट का मैंने काउंटडाउन इसमें ऑलरेडी लगा रखा है, तो उसमें तकरीबन आपकी दो से तीन मिनट चली जाती हैं, ठीक है। ये वाला रेडी है हमारा, यहाँ से आपको इसको डाउन करना है, प्रेशर यहाँ से आपका रहेगा, ठीक है। यहाँ से आपको मॉडरेट प्रेशर रखना है और यहाँ पे भी आपकी, यहाँ पे इस मशीन में और इस मशीन में क्या फ़र्क होता है, इस मशीन में ऑटोमेटिक तुरंत के तुरंत काउंटडाउन आपका शुरू हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो 200 सेकंड मैंने करा था वो आपका कम होना स्टार्ट हो गया है और ये वाला अभी इसका काउंटडाउन स्टार्ट भी नहीं हुआ है, तो ये भी आपका प्रिंट हो जाएगा, वो भी आपका प्रिंट हो जाएगा। टाइमिंग इसमें थोड़ा सा ज़्यादा रखना पड़ता है, क्यों? क्योंकि उसका काउंटडाउन तुरंत स्टार्ट हो जाता है, इसी वजह से हमें उसका टाइमर ज़्यादा रखना पड़ता है, ठीक है। और इसमें आपका क्या होता है, तुरंत नहीं स्टार्ट होता है, इसमें क्या होता है, आपका मिनिमम टेम्परेचर होता है, मैक्सिमम होता है, उसमें मिनिमम मैक्सिमम का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, एक ही आपको टेम्परेचर सेट करना है, वो तुरंत आपका काउंटडाउन शुरू हो जाता है। इस मशीन के साथ हम भी काफ़ी टाइम से फेमिलियर है, 3 से 4 साल हो गए हमें भी काम करते हुए। इस मशीन के साथ हम ज़्यादा फेमिलियर है, इस मशीन के साथ हम ज़्यादा फेमिलियर नहीं है, तो इसका हमें बेहतर अच्छे से पता है कि किस तरीके से आपको प्रिंटिंग करनी है। देखिए ग्लास फ्रेम की मैं बात कर रहा था कि हमारे पास रेंज क्या है, जैसे ये BL01 का फ्रेम है, ये BL03 है, सॉरी ये BL03 का फ्रेम है। यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 तरीके के हमारे पास एक ग्लास फ्रेम है जिनकी प्रिंटिंग ऑलमोस्ट सेम है। कोई भी ग्लास फ्रेम आप लोगे कहीं से भी लीजिएगा, आपकी प्रिंटिंग जो है वो सेम ही रहेगी, टाइमिंग आपका सेम रहेगा, आपका टाइम टेम्परेचर आपका सेम रहता है ऑलमोस्ट रेंज में आपको बता रहा था। ट्रांसपोर्टेशन की बात करूँ तो बबल रैप से आ जाती है आपकी, ठीक है। यहाँ आपका पूरा टेम्परेचर है, ये देखिए टेम्परेचर है। और अगर आप कोई और दूसरी मशीन पर यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि ये सोलह बाई चौबीस की आप मशीन दिखाओ, ये अगर आप सोलह बाई चौबीस की मशीन यूज़ कर रहे हैं, पंद्रह बाई पंद्रह की मशीन यूज़ कर रहे हैं, तो हर मशीन का जो है हमारा टेम्परेचर चार्ट पूरा का पूरा अवेलेबल है हमारे पास। ऐसा नहीं है कि टेम्परेचर चार्ट नहीं, आपको पंद्रह बाय पंद्रह मशीन लोगे तब भी आपको टेम्परेचर चार्ट, जो स्क्रीन पे देख रहे हो सोलह बाय चौबीस की मशीन है, पंद्रह बाय पंद्रह की मशीन है, फिर तीसरी मशीन लग रही है हमारी 5 in 1 की मशीन लग रही है, उसके साइड में फिर आपकी मग मशीन भी लगी हुई है, बेज मशीन लगी हुई है, फिर साइड में आपको मैरून कलर की जो मशीन आप देख रहे हो वो है हमारी थ्री डी वैक्यूम मशीन, जिसमें आप ग्लास फ्रेम भी प्रिंट कर सकते हो, जिसका वीडियो मैं जल्द से जल्द लेकर के आऊँगा। और इधर आकर अगर आप देखोगे तो लेबल मशीन है, सिपर मशीन है, मग मशीन है, जो 5 in 1 कॉम्बो के साथ हमारी आती है। वो सारी की सारी मशीन अभी हमारे पास स्टॉक में अवेलेबल हैं, वो भी आप परचेज कर सकते हो। जो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है उस पर आप कॉल कीजिए। मैं एक बार नंबर बता भी देता हूँ, nine two zero five eight seven two one seven two, seven zero four two four eight two one seven two, double eight two six five three two one seven two हमारे नंबर हैं। और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी नंबर भी होंगे, ट्रेनिंग वगैरह का नंबर चाहिए तो वो seven zero four two six nine two one seven two है, जो मैंने स्टार्टिंग में भी आपको बताया था, उस पर आप कॉल कीजिए। ट्रेनिंग नंबर अलग है, कॉलिंग का नंबर, ऑर्डर से रिगार्डिंग नंबर आपका अलग है। ट्राई कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, जो भी प्रॉब्लम है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रहा है प्रिंटिंग में, सबसे पहले बिल शेयर कीजिए, प्रॉब्लम टेक्स्ट कीजिए। आप क्या करते हैं, आप डायरेक्ट कॉल कर देते हैं, हम दूसरी चीज़ों में भी व्यस्त हो सकते हैं, किसी कस्टमर के साथ हम बात कर रहे हो सकते हैं, तो उस चीज़ पे काफ़ी कस्टमर गुस्सा भी हो जाते हैं, उसके लिए मैं माफ़ी भी चाहूँगा। तो आप हमेशा टेक्स्ट किया कीजिए कि कॉल करने से पहले, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए टाइमर हमारा स्टार्ट हो चुका है, नियरली 65 सेकंड के अराउंड हमारी बची हुई है और वो हमारा 25 सेकंड के हमारा टाइमर बचा हुआ है, ठीक है। वो उसमें हमें थोड़ी सी हीट और देनी पड़ेगी, एक मिनट, एक से एक से डेढ़ मिनट की एक्स्ट्रा हीट और देनी पड़ेगी उसमें हमें। ये वाला हमारा परफेक्ट प्रिंटिंग आएगा अगर हम हमने टाइम टेम्परेचर हमने परफेक्ट दिया है तो। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक ग्लव्स पहन लेता हूँ, ये वाला ग्लव्स मैं पहन लेता हूँ। अगर आपको ग्लव्स वगैरह भी चाहिए तो वो आपको मिल जाएंगे। अगर किसी ने ये मशीन परचेज़ की होगी तो उसको तो ग्लव्स मिल गया होगा। इस तरीके से आपको ये पहनना है। टेप को इधर रख देता हूँ, उठा के देख लेता हूँ एक बार कि प्रिंटिंग हुआ है या नहीं, या थोड़ा सा और टाइमिंग हमें चाहिएगा इसे देने के लिए। इसको देख लेते हैं। प्रिंटिंग मेरे ख्याल से परफेक्ट हुआ है, मेरे को प्रिंटिंग परफेक्ट लग रहा है। इसको रख देता हूँ एक मिनट के लिए इधर, ठीक है। मशीन को सबसे पहले अपन कर देते हैं बंद। बंद किया है नहीं किया है, कर देता हूँ। बंद कर दिया मैंने मशीन को और इसको रख देता हूँ मैं यहाँ पे। गर्म है बहुत, तब तक ये मशीन भी देखिए, मशीन बीप कर रही है, ये मशीन भी हमारी बीप कर रही है। तो बीप सबसे पहले आपको बंद करनी है इस मशीन की। बीप बंद हो गया। इस हाथ से आपको, इस हाथ से इस लीवर को उठाना है बहुत प्यार से और इस हाथ से आपको साइड में कर देना है और एक हाथ से पेपर पकड़ना है, फ्रेम को नहीं पकड़िएगा क्योंकि बहुत गर्म होता है। और ये भी हमारा प्रिंटिंग पूरा हो गया है। इस तरीके से आपको मैं अभी दिखाऊंगा किस तरीके का ये प्रिंटिंग हुआ होगा। इसको आपको यहाँ पे रख देते हैं। इस मशीन को भी कर देता हूँ मैं बंद। देखिए अब मैं डिफरेंस समझाता हूँ आपको टेफ्लॉन शीट क्यों लेनी चाहिए। यहाँ पे और यहाँ पे आप देखिए प्रिंट के निशान आ गए हैं। इस पे मैंने टेफ्लॉन नहीं लगाया था, इस पे प्रिंट के निशान आ गए हैं, ठीक है, इस पे आ गए। और अभी मैं दूसरी वाली मशीन आपको दिखाता हूँ, साइड में कीजिए, और इस पे आपके टेफ्लॉन इस पे निशान नहीं आए हैं, इस पे टेफ्लॉन पे निशान आए हैं, टेफ्लॉन पे निशान आपका छूट जाएगा। आप थोड़ा सा थिनर का इस्तेमाल करो, आपका वो निशान छूट जाएगा, ठीक है। प्रिंटिंग में आपको क्या होता है, प्रिंटिंग में आपको क्वालिटी चाहिए होती है। कस्टमर जो आपके साथ जुड़े हुए हैं, जैसे हमारे साथ भी काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं, रिटेल के भी, होलसेलर के भी हमारे से जुड़े हुए हैं, तो लोगों को क्या चाहिए, लोगों को थोड़ा क्वालिटी चाहिए, ठीक है। तो ये बहुत गर्म है, अभी मेरे को दोबारा ग्लव्स पहनना पड़ेगा, तभी मैं आपको दिखा पाऊँगा कि किस तरीके से हमारी ये प्रिंटिंग इसमें आई है। इस तरीके से पहनना है मेरे को। इसमें थोड़ा सा टाइमिंग ज़्यादा लगता है, इसमें बहुत आपको ध्यान से काम करना होता है। यहाँ से आपको क्या करना है, ये छुटाना है, इस तरीके से छुटाया, ये SUBLIMATION टेप इधर से छुटाई आपकी, ठीक है, और आपने पीछे से हटा दिया ये फ्रेम। और यहाँ पे आप प्रिंटिंग की क्वालिटी भी देख सकते हैं। जो हमारा लेट ड्राई का पेपर इस्तेमाल करता है, देखिए काफ़ी लोग एसरेस वगैरह का को दूसरी क्वालिटी का पेपर इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए आप, प्रिंटिंग क्वालिटी भी आपको बहुत बेहतरीन मिली है, ठीक है। और इसको रख देता हूँ मैं यहाँ पे साइड में, ठीक है। इसका कलर सारा ट्रांसफ़र हो गया, ये हमारे लिए वेस्ट है। अब दूसरा फ्रेम जो मैंने नॉर्मल 5 in 1 machine से प्रिंट किया था, वो भी मैं आपको छुटा के इस तरीके से दिखाता हूँ, और इधर से भी छुटा देता हूँ। ये टेप, ये छुट गया आपका टेप, मैंने छुटा दी है। बहुत गर्म है ये, इसमें भी मैं हीट महसूस कर सकता हूँ ग्लव्स में। और ये आपका हो गया प्रिंट इस वाली से। ठीक है जी, प्रिंटिंग क्वालिटी ऑलमोस्ट आपका सेम आया है, 90 टू 95% का थोड़ा सा डिफरेंस रहता है, वैसे 5% का थोड़ा बहुत डिफरेंस रहता है, ठीक है, वो तो आपका आता ही रहता है। ठीक है, आपको लगाना है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले अभी ये ठंडा होएगा, ठंडा होने के बाद आपको क्या करना है, ठंडा होने के बाद आपको, जैसे मैंने आपको, इसलिए मैंने जब ठंडा था ये प्रिंटिंग से पहले था तभी मैंने आपको ये स्टैंड लगा के दिखा दिया था कि किस तरीके से लगाना है। एक बार मैं इधर से फ्रेम उठा के दिखा देता हूँ आपको कि किस तरीके से स्टैंड आपको लगाना है। जैसे ये वाला स्टैंड है, आगे से लगाना है, पीछे पीछे से ये वाला पार्ट लगाना है। एक मिनट, ग्लव्स उतार लेता हूँ, ये लीजिए। ये वाला दो पार्ट में आता है इस तरीके से। आपको क्या करना है, एक पार्ट आपको इधर लगाना है, एक पार्ट आपको इधर लगाना है और यहाँ से इसको घुमा देना है। जब आप इसको घुमा दोगे तो ये टाइट हो जाएगा और टाइट होने के बाद आप इसको दोबारा से रख सकते हैं। मैं रख के दिखाता हूँ आपको, इस तरीके से आप इसको रख सकते हैं। ये लीजिए, और इसको मैं उठा के रख देता हूँ साइड में। ये देख सकते हैं आप, प्रिंटिंग की क्वालिटी भी आप देख सकते हो। दूसरे वाले पे भी मैं लगा के दिखा देता हूँ आपको। दूसरे वाले का स्टैंड शायद मैंने कहीं पे रख दिया है, उसका स्टैंड मैंने शायद कहीं पे रख दिया है, कोई बात नहीं, मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके की, ये देखिए इस तरीके से आपको प्रिंटिंग क्वालिटी भी आपको बेहतरीन मिल जाएगी। ऐसा नहीं है, काफ़ी लोग के क्या था कि सर आपने नॉर्मल 5 in 1 के साथ तो बता दिया, Heavy ड्यूटी के साथ नहीं बताया। तो प्रिंटिंग क्वालिटी देखिए आपकी ऑलमोस्ट सेम सी ही रहती है, आप देख भी सकते हैं वो पूरी की पूरी। तो प्रिंटिंग क्वालिटी मैंने इसका भी बताया, इसका भी बताया, टाइमर हमारा ऑलमोस्ट सेम सा ही था, ये मेरे ख्याल से 5-10 सेकंड का ही फ़र्क था प्रिंटिंग में, और आपकी प्रिंटिंग क्वालिटी दोनों में बेहतरीन आई है, इसमें भी आपकी अच्छी आई है और इसमें भी आपकी अच्छी आई है। तो प्रिंटिंग क्वालिटी सेम ही रहता है। आप मशीन को ऐसा ही परचेज करो, नॉर्मल 5 in 1 करोगे तब भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, Heavy ड्यूटी करोगे तभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तीसरा, आप सोलह बाई चौबीस की मशीन लोगे तब भी प्रॉब्लम नहीं है, पंद्रह बाई पंद्रह कोई सा भी मशीन, कोई भी Heat Press Machine अगर आप लेते हैं, एक पर्टिकुलर टाइम और टेम्परेचर अगर आप रखोगे तो आपको जो प्रिंटिंग में प्रॉब्लम आता है, फेड प्रिंटिंग आती है, खराब प्रिंटिंग आती है, ग्लास फ्रेम टूट जाता है, उसका प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। आप थ्री डी वैक्यूम मशीन से भी प्रिंट करोगे तब भी आपको प्रिंटिंग क्वालिटी ऑलमोस्ट सेम ही मिलेगा। अगर आपके जो प्रिंट आप निकाल रहे हो ना, जो प्रिंट मैंने निकाला तो जो फेंका है मैंने, जो प्रिंट आप निकाल रहे हो वो उसकी प्रिंटिंग की क्वालिटी जो है वो अच्छी होनी चाहिए, फोटो अच्छा होना चाहिए। काफ़ी लोग क्या करते हैं, ब्लर फोटो निकाल देते हैं, ख़राब जिसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती वो प्रिंट निकाल देते हैं, तो उसका प्रिंटिंग की क्वालिटी अगर ख़राब होगी तो आपके फ्रेम पे भी क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी। तो आप ट्राई किया कीजिए, जितनी भी फोटो आप प्रिंट कर रहे हो किसी भी कस्टमर की, उसको साफ़ कर लें, उसके पिक्सल बढ़ा लें, तो वो चीज़ आप करके आप प्रिंट निकालिए, आपकी प्रिंटिंग क्वालिटी बहुत बढ़िया आएगी। बाकी बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्प हमारी वीडियो करती है, चैनल को सब्सक्राइब किया कीजिए। एक छोटा सा पॉजिटिव कमेंट आप हमें डाल सकते हैं यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में, या फिर कुछ अगर नए टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो उस पर भी आप डाल सकते हैं। तब तक के लिए बने रहिए। Thank you so much.